प्यारे विद्यार्थियों आज के इस शिक्षन करिक्रब में आप सबका हार्दिक अभिनंदन स्वागत विद्यार्थियों आज हमारा क्या विचार है पढ़ने का क्या टॉपिक निर्धारित कर रखा है पढ़ने के लिए कोई एक बच्चा बताए कविता के उपर अभिव्यक्ति और माध्यम में एक जो विधा दी गई है वो है कविता दो तिन विधाएं हैं कविता कहानी नाटक दो बच्चो साहित्य भी अभिव्यक्ति का एक माध्यम रहा है उसमें जी चाहे कविता हो या कहानी हो नाटक हो या अन्य कोई चित्र हो यह संस्मरण हो यह सब जो है यात्रा प्रतांत हो यह जितनी भी विधाय हैं चाहे निबंध हो और लेख हो अनुच्छेद हो संबाद हैं जितने भी यह सब हैं और साक्षातकार हैं यह जितनी भी विधाय हैं साहित्य की यह भी अभिव्यक्ति का एक माध्यम रही हैं यह प् प्राचीन काल से रही हैं ओर आज जो है आज की जो परिप्रेक्ष को हम देखते हैं वर्तमान की परिशिति को देखते हैं तो आज अनेक माध्यम हो गए हैं अभिव्यक्ति के अनेक माध्यम हो गया है जिसको इंग्लिश में मीडियम एंड एक्स्प्रेशन वो हम कहते हैं अंग्रेजी में लेकिन इसका जो हिंदी रूपांतरण किया गया वो है अभिव्यक्ति और माध्यम ये विश्व विद्जाली इस्तर पर भी पढ़ाया जाता है फाइनल एर में बीए औनर बीए सनातक अन्तिर वर्ष में पढ़ाया जाता है फिर सनातोको तर बाइनले डिवर्ष के जो इन चत्राच नहीं स Two जो आपका फाइनल है यैनि म फाइनल उसमें यह में के अंतिम वर्ष की जो चात्र अर्चात्राएं हैं उनके यहां भी यहां कूर्स पाठ् Sesame ले पाठ्रयक्रम अभीव्यक्तियमाध्यम का लगा हुआ है तो यह जो अभीवक्तियमाध्यम का जोड़िवक्रम का लगा हुआ है यह आपको कहां ले जाता है पत्रकार्टा की ओर ले जाता है कहां ले आता है पत्रकार्टा की ओर चाहे रेडियो पत्रकार्टा का कोर्स हो या आपका दूरदर्शन पत्रकार्टा का कोर्स हो और प्रकाशन माध्यम का जो कोर्स हो इनकी ओर जो है ले जाता है यह विशय और बहुत रूचिक कर विशय है ठीक है आपको रुचिकर विशय है और ये अब ये मास कम्मुनिकेशन एक डिप्लोमा एक साल का होता है ये ग्रेजुशन के बाद ये भी आप कर सकते हैं खैर मैं थोड़ा सबीशय से हट गया लेकिन बात वही अभिवेक्ति और माध्यम की चल रही है विद्यार यहां आकर के बताए मेरे पास कविता क्या है कि बताओ चलो ब्लैक बोर्ट पर थोड़ा सा लिखिएगा कविता वाक्यम वाक्यम रसात्मकं कावियम ये आचार्य विश्वनाथ मिश्र आचार्य विश्वनाथ वाक्यम रसात्मकं कावियम आचार्य विश्वनात साहित्य दरपन से ये उद्रित है और आचार्य विश्वनात का ये कथन है कि रसात्मक वाक्य ही कावि होता है कविता होती है जिसमें वानी रसवती यस्य जिसकी वानी रसवती है वही किसी को प्रेम के वश में कर लेता है और हमसे तुम्हारा लगाव क्यों है क्यों मुझसे लगाव करते हो तुम लोग मेरे अंदर क्या है कि तुम सब मुझसे लगाव करते हो ज्यान के कारण गुरु शिष्य परंपरा के कारण और एक प्रेम की भाषा वानी रशाप्लावित वानी के कारण व्यवहार के कारण कई लठमार अगर कोई अध्यापक लठमार भाषा बोलेगा विद्यार्थी से तो क्या विद्यार्थी उसके पास आएगा या दूर भागेगा दूर भागेगा तो इसी लिए जिसकी वानी में रस है जो जो वाक्य रस से यूगत है रसाप्लावित है उसे हम काव्य कह सकते हैं काव्य कह सकते हैं उरजलधि की लहरियों में लहरती मेरी सुकविता मुस्कुराती चंचलासी हो गई साहित्य सविता यहां काव्य परिभाशा है यह काव्य में कविता के परिभाशा है लिखेगा बैटा को अर्थात कल्पना वी अर्थात विचार ता मतलब तारतम्य जी जी कल्पनाओं एवं कल्पनाओं एवं विचारों का तारतम्य कविता कहलाती है कविता कल्पनाओं और विचारों का एक तारतम्य है कल्पनाओं मन में कल्पनाओं आती हैं फिर विचार विचार में परिवर्तित होते हैं और यह कल्पनाओं विचारों में परिवर्तित विचार जो है शब्द में परिवर्तित होता है विचार होते हैं वो शब्द में परिवर्तित होते हैं और शब्द में परिवर्तित हो करके फिर जो है शोता और पाठक तक जाती है तिये और शोता और पाठक तक अपनी अभिव्यक्ति को प्रसारित करती है अभी अपनी अभिव्यक्ति कविता करती है कविता जब कविता की बात करते हैं विद्यार्थियों तो कविता किस से निकलती कविता का कविता के कारण भी होते हैं कविता का कारण भी हो सकता है वियोगी होगा पहला कवी आहा से उपजा होगा गान उमढ़कर आखों से चुप चाप बही होगी कोई कविता अन्जार यह सुमित्रा नंदन पंत की पंतिया है भराबर तारतम्यता बनी रहती है वराबर एक श्रेंखला एक आन्विते बनी रहती है शब्दों की लड़ी के साथ भवानी प्रसाद मिश्र कहते हैं कि जब तक कविता में कविता का पहला जो कहला मूली रूप जो है हलंके शब्ड तो डिंआ शब्द क कुछ होई नहीं सकता वीनाश दें की वाणि निकल सकते नहीं सकते आप लोगों को अच्छा लग लगा या अच्छा चλοबाए इसलिए में रूची रखी ए साहित्य में रूची में रखेगा तो अच्छा लगेगा कहते हैं कि अंधकार है वहाँ जहां साहित्य साहित्य का सहजभाव साहित्य है डॉक्टर रमाकांद शुक्ल प्रोफेसर रमाकांद शुक्ल दिल्ली नुश्टी के संस्कित विभागा ध्यक्ष्य है संस्कित विभागा ध्यक्ष्य संसक्रित विभाग है उनोंने लिखा है साहित्य दोनों जो है अच्छा हित्य के साथ और राम तुलसी बाबा तुलसी क्या कहते हैं कि रे पूरान जेत सहित प्रभुआवत सहित हित अर्थात मित्र हित के साथ हितु के साथ आ रहे हैं मित्रों के साथ आ रहे हैं सिता सहित अनुज प्रभुआवत सिता और अनुज मतलब लक्षमान लक्षमान और सहित अपने मित्रों के साथ कौन आ रहा है राम रे पूरान जीत सुजसजसगावत भगवान ने शत्र को जीत लिया है अईसा अईसा गुनगान जो है सुर मतलब देवता कर रहे हैं और हनुमान जी जाकर के भरत जी को सुनाते हैं कभिता है कभिता जीवन में है कभिता के बिना कुछ नहीं है कभिता कभिता हमारे मन में है कभिता आपके मन में है कभिता कभिता तुलसी लसिता लसिता कभिता मतलब तुला राशी तुला राशी क्यों है राम है राम भी पर राम जो है वह राम जो है दूर्बृति को उसने धारण कर लिया राम ने प्रवृत्ती को धारन किया और उधर दुरियोधन कहता है कि जानाम्यधरम्म नंचमे प्रवृत्ती ही मैं अधर्म को जानता हूँ परन्तु मेरी प्रवित्ति नहीं है प्रवित्ति का मतलब होता है आदत प्रकृति जानामि धर्मम नचमे निवृत्ति ही निवृत्ति मतलब होता है मुक्ति निवृत्ति का मतलब होता है मुक्ति मुझे मुझे अधर्म से मुक्ति मुक्ति जो है नहीं मिल पा रही है क्योंक तो हो गया हूं उसमें सनलिप्त हो गया हो इसलिए है मैं सब कुछ रावन राम रावन दूने एक तोला राशी के हैं एक जो है और श्वर्ता क्यों चला गया अनलगल काम करके एक मर्यादा को स्थाफित करके उसने शमग्र समग्र विश्व को जीत लिया समग्र सुर असुर देव गंधर्म किनर नर यक्ष राक्ष सब को जीति लिया तो कविता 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 के कारण कविता जो है चार तत्तों से निकलती है बच्चों कविता अभ्यास प्रतिभा कल्पना और हेतु कारण अभ्यास नहीं है कुछ नहीं हो सकता है बिना अभ्यास से विशम्य विद्या मिना अभ्यास के विद्या जो है नहीं होगी बिना अभ्यास के कविता नहीं अगर कोई मुझे अभी कह दे कविता लिखने के लिए तो नहीं लिख पाऊंगा जब मेरा मुझे कोई कह दे कविता सिखाने के लिए मुझे कविता दिखाना लेकिन नहीं सिखा पाऊंगा यह प्रकरती प्रदत्त विद्या यह जो गुद्या कविता बार दीजिए कविता एक कला है और यह उन्होंने शैली ने लिखा था कला कला के लिए तो कविता जो है कविता मानो मन की रागात्मक अनभूतियों का अनभूतियां अनभूतियों का एक शब्त रूप जो शब्दायित हो करके शब्द बद्ध हो करके और शोता और पाठक तक पहुंशती है वहे कविता तिपा कविता के बीना कुछ नहीं है कविता सब कविता आपको सिखाती है ता अभ्यास प्रतिभा और अभ्यास प्रतिभा कल्पना और कला इस चार तत्व हैं इन चार तत्वों से कविता की उत्पत्ति होती है कविता की निश्पत्ति होती है मान और कविता निश्पत्ति का कोई नो कोई कारण होता है कोई नो कोई हेत होता है तभी कविता निकलती है कोई हर्षोला का कारण हो कोई शोक का कारण हो शोक जब क्रोंच और क्रोंची दोनों जल क्रीडा कर रहे थे और जब बहेलिये ने बधिक ने मार दिया एक को महरशी बालमिकी को बड़ा करोधाया और शोक भी आया उनकी अंदर करुणा जगी और उस करुणा से कविता निकली बधिक को शाप दे दिया प्रतिष्थाम तमग महाशात्स्वति समा यथ्वंच मिथु नादेक मवधी काम मोहितम यहें कभिता बच्चों यसलि ने कभिता मैं जीता हूं कभिता कभिता का कभिता पान करता हूं कभिता पीता हूं कभिता जीता हूं कभी मैं चंद लिखता हूं कभी मैं गीत लिखता हूं कभी जीवन सुर्मई होवे वो संगीत लिखता हूं यह कभिता है यही कविता है कविता जो है आपके आपके अंतह करन से कविता आती है हरदय से कविता आती है कविता ऐसे नहीं आती है कि एक लिख जा एक आ और एक लिखा जा आ आ जा कविता हो गई रामदास खड़ा था उसको पता था कि उसकी हत्या होगी कविता कविता के नाम पर जो है कविता के नाम पर कविता लिख रहे हैं कविता में क्या होता है कविता में छंद अलंकार रस और गुन सब होने चाहिए कविता मनुष्य को मानव बनाना सिखाती है और कविता का किसी भी काव्य रचना का एक प्रियोजन होता है उद्देश होता है स्वर्गिय कवी राश कवी मैसलिशन गुप्त कहते हैं कि मनुरंजन ही न कविका केवल कर्म होना चाहिए उसमें उचित उपदेश का भी मर्म होना चाहिए मनुरंजन ही न कविका केवल कर्म होना चाहिए उसमें उचित उपदेश का भी मर्म होना चाहिए तो विद्यार्थियों आज मैंने काव्य पर जो संख्यत रूप में वक्तब दिया यही है कि कविता कैसे बनती है कविता जो है भावों से विचारों से कलपना से और शब्दों की शब्द रचना से शब्द विन्यार से वाक्य विन्यार से कावी की रचना होती है कविता में चंद रस अलंकार गुण इत्यादी और जो है चमतकार होना चाहिए अर्थ गांभीर्य होना चाहिए शब्द गांभीर्य होना चाहिए बाय और अन्तह अलंकारों का समावेश हो वही कविता है और विध्यारतियों आज जो मुझे अच्छा मुझे विश्वास ही है कि आपने जो कुछ भी सुना मेरे वक्ततब्य को आप उसको अपनाएंगे और जो हमारा अगला टॉपिक होगा उगला टॉपिक होगा वो होगा नाटक अगला टॉपिक जो है नाटक पर रखेंगे और कल नाटक पर आप प्रश्न करके लाएंगे प्रश्न लिख करके लाएंगे और मुझसे प्रश्न करेंगे फिर उसके बाद अगली चर्चा कल मेरा वक्तब ये जो है कल नाटक पर होगा और आज जो वक्तब कविता पर मेरा था आप लोगों को अच्छा लगा होगा और आ माचार राम चुकल करते हैं कविता जो है किसकी आत्मा है साहित्य की आत्मा है तो इनी शबदों के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूं मा शार्दा को डणाम करता हूं कि लिखु में गीत आतिने करों मा तेरा ही वर्डन रसिक की लेखनी में मा पैनीधार कर देना बहुत भी धन्यवाद, साधोवाद विध्यार थियो